Welcome to my YouTube channel electrical engineering magnets. Hello friends, आज हम SSC JE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि 2016 में क्वेश्चन पूछे गए हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि नेक्स्ट मंथ दिसंबर में आपका SSC JE electrical civil mechanical की वैकेंसी आने वाली है। तो जो क्वेश्चन 2016 में पूछे गए थे उसको आंसर विथ description के बाद इसमें चर्चा किए हुए हैं, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि SSC JE जो है क्वेश्चन को रिपीट करता है, ठीक है। जो विगत वर्षों में क्वेश्चन पूछा है उसको भी कभी-कभी पूछ, पूछ देता है। तो सो इसको आप अच्छे से देखिए। मैं इस तरह का 10-10 सेट करके 100 क्वेश्चन का सेट लाऊंगा 2016 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, जो क्वेश्चन उस वक्त पूछा गया था। इसमें आंसर के साथ description का भी डिस्कस किया गया है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या है। पहला question, for magnetically isolated coils the value of coefficient coupling is option A 1, option B 0.75, option C 0.50, option D 0। देख तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है डी 0। चलिए देखते हैं कैसे 0 हुआ। For isolated coil M equal to 0, coefficient of coupling K equal to M by under root L one L two है। As coil is magnetically isolated so its coefficient of coupling will be 0, so K equal to 0. चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number 2, in an alternator the nature of armature at 0 power factor, PF means power factor leading load is option A magnetizing, option B demagnetizing, option C non effective, option D cross magnetizing. तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है ए मैग्नेटाइजिंग। चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number 3, in a single phase resistance split phase motor the phase difference between the currents in the auxiliary winding and the main winding is approximately option A 60 degree electrical, option B 60 degree mechanical, option C 30 degree mechanical, option D 30 degree electrical. तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होता है।
इसका आंसर है option D 30 degree electrical. चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। CRO cathode ray oscilloscope cannot be used to measure. Cathode ray oscilloscope cannot be used to measure option A power, option B voltage, option C frequency, option D phase. मतलब सीआरओ जो है किसको मेजर नहीं किया जा सकता, सीआरओ द्वारा किसको मेजर नहीं किया जा सकता? ऑप्शन ए पावर, पावर को जो है सीआरओ द्वारा मेजर नहीं किया जा सकता है। तो चलिए देखते हैं इसमें किसको किसको मेजर किया जा सकता है। तो सीआरओ मेजर वोल्टेज, सीआरओ जो है वोल्टेज को मेजर करता है पीक टू पीक। आप देख रहे हैं इस स्क्रीन पर जो ड्राइंग है, ठीक है, ये आपका ड्राइंग बना हुआ वीपी माइनस पी, मतलब कि एक लोअर है एक हायर है, ठीक है, तो पीक टू पीक वोल्टेज मापता है, ठीक है। आप देखते हैं phase angle between two points, आप देख सकते हैं 90 डिग्री है ना, 270 डिग्री, 0 डिग्री और 180 डिग्री, ठीक है। तो ये फेज एंगल को के दो बिंदुओं के इनपुट्स को मापता है, ठीक है। ये फ्रीक्वेंसी ऑफ टू, मतलब ये दोनों के बीच का जो है फ्रीक्वेंसी को ही मापता है। ये फॉर्मूला है F Y by F X equal to N X by N Y. तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब question number 5, a current carrying conductor is wrapped 8 times around the jaw of a clamp on meters 50 ampere. What will be the actual value of conductor current? Option A 12.5 ampere, option B 50 ampere, option C 400 ampere, option D 6.25 ampere. तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है डी 6.25 एम्पियर। चलिए देखते हैं ये कैसे हुआ। तो इसमें एक फॉर्मूला का यूज होता है, वो फॉर्मूला आपको जो अभी देखिए स्क्रीन पे दिख रहा है। आप देखिए ये एक प्राइमरी वाइंडिंग है और एक सेकेंडरी वाइंडिंग है। तो प्राइमरी वाइंडिंग देखिए 50 एम्पियर है ना, और सेकेंडरी वाइंडिंग जो है प्राइमरी वाइंडिंग का क्या है 8 टाइम्स है। यानी आप देख लीजिए कि इसका फॉर्मूला जब आपको निकालना है तो कैसे निकालना है एक्चुअल करंट जो है, तो N one I one equal to N two I two. N one क्या है, प्राइमरी का नंबर ऑफ टर्न्स है, I one क्या है प्राइमरी का जो है करंट है, ठीक है। I one क्या है primary, N two I two, N two क्या है कि सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स है और आई टू सेकेंडरी का नंबर ऑफ करंट है। आप देखिए इसमें एन वन दिया हुआ है, है ना, आपको I two N one I one दिया हुआ है और आई टू फाइंड करना है, ठीक है। एन वन आई वन दिया हुआ है और एन टू दिया हुआ है, तो आई टू कैसे फाइंड करेंगे, तो एन वन आपका देखिए I two equal to N one I one by N one I one by N two, तो one by eight I two equal to one by eight N one by N two दिया one by eight into I one कितना है आपका फिफ्टी है, तो one by eight into fifty जब करिएगा, फिफ्टी डिवाइडेड बाई एट तो करिएगा तो कितना आएगा six point two five ampere, ठीक है। तो आप एक बार और देखिए कि आप देख रहे हैं फिफ्टी एम्पियर जो है प्राइमरी है, प्राइमरी कॉइल में, ठीक है। सेकेंडरी कॉइल जो है प्राइमरी कॉइल का वन बाई एट टाइम्स है, ठीक है। और आई टू का जो है वैल्यू आप देख के निकालना है तो एन वन आई वन का वैल्यू एन टू का वैल्यू पुट करके और I T का वैल्यू हम निकाल लेंगे, N one I one by N two, ठीक है। तो आई टू निकल जाएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। Question number six, the accuracy of D'Arsonval movements used in common laboratory meter is about of the full scale reading. तो option A ten percent, option B five percent, option C one percent, option D zero point one percent. तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है C one percent. The laboratory meters will the laboratory meters will have an accuracy error of plus minus one percent with respect to full scale reading. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number seven, for an A B C D parameter of a transmission line which of the following is correct? Option one A D minus B C equal to zero, option B A D minus B C equal to one, option C B D minus A C equal to one, option D A B minus C D equal to one. इसका करेक्ट आंसर है option B A D minus B C equal to one. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number eight, which of the following is a renewable source of energy? Option A wind, option B natural gas, option C coal, option D oil. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए विंड, हवा। इस क्वेश्चन का ये कहना है कि कौन सा ऐसा सोर्स है जिसको हम लोग बार बार उपयोग में ला जा ला सकते हैं, है ना। तो विंड ही है जिसको हम बार बार जो है उपयोग ला लाया जा सकता है। ये जल्दी समाप्त नहीं होता है और ये कभी समाप्त भी नहीं होगा। Question number nine, in a steam power plant the value of the reheat factor is the order of.
Option A 2.1 to 3.0, option B 1.1 to 1.5, option C 1.6 to 2.0, option D 0.5 to 1.0। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 1.1 टू 1.5। इसका रेंज है, रीहीट फैक्टर का रेंज है, स्टीम पावर प्लांट में जो री-, रीहीट फैक्टर रहता है उसका वैल्यू है 1.1 से 1.5 के बीच में ये लाई करता है, ठीक है। Reheat factor is equal to 1.1 to 1.5 in a steam power plant. Steam power plant में जो रीहीट फैक्टर होता है वो 1.1 टू 1.5 होता है। चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर, जो मेरा 10वां क्वेश्चन होगा। नंबर 10, question number 10, determine the external resistor required to reduce the line voltage from 120 volt to 72 volt for the operation of a device. The device is rated for 120 volt 100 watt. Option A 96 ohm, option B 144 ohm, option C 48 ohm, option D 240 ohm. तो चलिए देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या है। ऑप्शन ए 96 ओम। ये 96 ओम आया कैसे, चलिए इसको देखते हैं, है ना। इसमें एक फॉर्मूला यूज करते हैं। आप देखिए ड्राइंग में देखते हैं कि, अ, र-, एक्सटर्नल रजिस्टर निकालना है। रजिस्टर का जो रेटेड वैल्यू 144 है और 120 वोल्ट जो है इसका लाइन वोल्टेज है, जो कि रिड्यूस होकर 72 वोल्ट आता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें फॉर्मूला यूज किया गया है rated equal to V square by P. तो 120 का स्क्वायर बाई 100, आप देखते हैं 120 स्क्वायर दिया हुआ है ना, तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो 144 आएगा। तो इसमें क्या लगाएंगे, वोल्टेज डिवाइड रूल लगाएंगे, जिसका फॉर्मूला होता है rated by external resistor plus rated resistor into 120 equal to 72। हमको, ठीक है ना, हमको, अ, एक्सटर्नल रजिस्टर फाइंड करना है तो हमको ये फॉर्मूला यूज करना होगा। 120 कहाँ से आया, तो ये जो लाइन वोल्टेज है उसको यूज करना है 120, और जो रिड्यूस्ड होके कितना होता है इक्वल टू 72। तो रेटेड कितना है 144 बाई हमको आर रेटेड कितना दिया है 144 ही दिया है, चूँकि रेटेड निकाले हैं और आर रेटेड भी दिया है सेम 144 ही दिया हुआ, ठीक है। तो 144 प्लस एक्सटर्नल रजिस्टर को हमको फाइंड करना है तो उसको बस वही रहने देंगे into 120 equal to 72। अब जब हम मल्टीप्लाई करेंगे इसको, है ना, मल्टीप्लाई जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आएगा कितना 240 equal to 144 plus external resistor. तो एक्सटर्नल रजिस्टर जब करेंगे तो हम इसको क्या करेंगे, जब इधर आएगा तो साइन चेंज होगा, साइन चेंज हो जाएगा तो 240 forty minus one forty four equal to निकालेंगे तो कितना आएगा 96 ओम। तो इस तरह जो आप निकाल सकते हैं ना, फॉर्मूला से आप एक्सटर्नल रजिस्टर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जो भी इस चैनल पर नए हैं, जो भी इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और जो इस चैनल पे पुराने हैं, जो ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं, वो लाइक और कमेंट करें। तो चलिए चलते हैं।